Hello everyone, welcomes you all in online class of Adarsh Senior Secondary School. So I hope सभी के जो एग्ज़ाम्स हैं वो बच अच्छे से हुए होंगे, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। सो, आज हम हमारा सेकंड सेमेस्टर का नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये हमारा चैप्टर है हमारी हिस्ट्री की बुक का, हमारे अतीत का, लेसन नंबर सेवन, नए प्रश्न नए विचार। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको आपका जो सिलेबस कट हुआ है वो बता देती हूँ, सो that आप उन चैप्टर्स को रीड ना करें, ठीक है। सो, पहले मैं आपको हिस्ट्री का बता रही हूँ। सो, बच्चे आपकी हिस्ट्री की बुक है जो हमारे अतीत, उसमें से तीन चैप्टर्स कट हुए हैं। फर्स्ट चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर फाइव, राजा राज्य राजा और एक प्राचीन गणराज्य है। उसके बाद है चैप्टर नंबर एट, खुशहाल गांव और समृद्ध शहर। उसके बाद है चैप्टर नंबर इलेवन, इमारतें चित्र तथा किताबें। उसके बाद हमारी जो नेक्स्ट बुक है बुक है सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ, सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन, उसके भी चैप्टर जो कट हुए हैं तीन चैप्टर हैं। तो एक तो सेकंड चैप्टर है आपका विविधता एवं भेदभाव, उसके बाद है आपका फोर्थ चैप्टर लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य तत्व, एंड सेवन्थ चैप्टर नगर प्रशासन। तीन ही तीन ही चैप्टर इस बुक के कट हैं। और हमारी नेक्स्ट बुक है पृथ्वी हमारा आवास, the earth our habitat, इसके भी आपके तीन चैप्टर कट हैं। एक आपका फोर्थ चैप्टर है मानचित्र, फिफ्थ चैप्टर पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, और एट्थ चैप्टर है आपका भारत जलवायु वनस्पति तथा वन्य प्राणी, ठीक है। सो मैंने आपको आपकी जो सिक्स्थ में एसएसटी है, जितने भी आपके टोटल आपके नाइन चैप्टर्स कट हैं तीनों बुक में से। सो, काफ़ी सिलेबस आपका कट हो चुका है। I hope सभी को अब कोई दिक्कत ना आए सिलेबस को कवर करने में। सो, जितना मैं सिलेबस आपको करवा रही हूँ वो साथ के साथ आपने बहुत अच्छे से करना है। और ये सिलेबस आप नोट कर लीजिए कि जो चैप्टर आपके कट हुए हैं इस चैप्टर्स को हम लोग नहीं करेंगे। ओके, सो आज हमारा सिक्स चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, नए प्रश्न नए विचार। Let's get started. Buddha की कहानी। सो बुद्ध कौन थे? जो बौद्ध धर्म के संस्थापक थे वो कौन थे? बुद्ध, सिद्धार्थ गौतम बुद्ध, ठीक है। तो बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता था। बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता है। उनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पहले हुआ है। वह वह समय था जब लोगों की तेजी जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे, यानी कि वो समय था जब लोगों की लाइफ में बहुत ज़्यादा क्या हो रहे थे, चेंजेस हो रहे थे। जैसा कि हमने पढ़ा है महाजनपदों के कुछ राजा इस समय बहुत शक्तिशाली हो गए थे। हजारों सालों के बाद फिर से नगर उभर रहे थे, गांवों के जीवन में भी बदलाव आ रहा था। बहुत से विचारक इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे हैं, कर रहे थे। वे जीवन के सच्चे अर्थ को भी जानना चाह रहे थे। बुद्ध अक्षत्रिय थे तथा शाक्य नाम एक छोटे से गण से क्या थे, वो संबंधित थे। तो आपका एक एक नंबर का क्वेश्चन बन सकता है कि बुद्ध क्या थे, क्षत्रिय थे और किस गण से संबंधित थे, वो शाक्य गण से संबंधित थे। सो बच्चे जो एक एक नंबर के क्वेश्चन है आपके वो चैप्टर रीडिंग में से ही आ रहे हैं। सो अगर आप चैप्टर रीडिंग ही अच्छे से कर लोगे तो आपको एमसीक्यूज करने में दिक्कत ही नहीं होगी, ठीक है। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया। यानी कि जो महात्मा बुद्ध थे, जब वो युवावस्था यानी कि जवान थे, एक युवक थे, तभी उन्होंने अपना घर त्याग दिया था, छोड़ दिया था। अनेक वर्षों तक वे भ्रमण करते रहे तथा अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे। भ्रमण मतलब कि इधर उधर वो घूमते रहे। अंततः ज्ञान की प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं ही रास्ता ढूंढने का निश्चय किया। तो उन्होंने बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनसे उन्होंने उन्होंने डिस्कशन की कि ज्ञान की प्राप्ति कैसे, हर किसी के अपने अपने व्यूज़ थे। तो लास्ट में उन्होंने क्या डिसाइड किया कि वो खुद ही क्या करेंगे, अपने सभी प्रश्नों का उत्तर ढूंढेंगे। इसके लिए उनका उन्होंने बोध गया यानी कि जो बिहार में है, एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। अंततः उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद से वे बुद्ध के रूप में जाने गए। वहां से वे वाराणसी के निकट स्थित सारनाथ गए। यानी कि कहाँ गए वो, वाराणसी में एक जगह है सारनाथ, वहां पर गए जहां उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। कुशीनारा में मृत्यु से पहले का शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान तक यात्रा की। यानी कि अगर उन्हें कहीं पर जाना होता था तो वो किसी व्हीकल का यूज़ नहीं करते थे, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे जाते थे, पैदल ही जाते थे। और लोगों को क्या देते थे, शिक्षा देने में व्यतीत, मतलब कि वो अपनी जितनी भी उनको शिक्षा थी, जितना भी उन्हें ज्ञान प्राप्त था, वो सब लोगों में बांटा करते थे। बुद्ध ने शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और ऐसा हमारी इच्छाओं और लालसाओं के कारण होता है। मतलब कि बुद्ध ने, अब बुद्ध के हम लोग इच्छा वो पढ़ेंगे हम लोग, उन्होंने शिक्षाएं क्या क्या दी। तो बुद्ध ने कहा कि हमारे जीवन में सुख दुख आते रहते हैं और सुख दुख किस कारण से आते हैं, हमारी इच्छाओं की वजह से, हमारे लालसाओं की वजह से। कभी-कभी हम जो चाहते हैं वह प्राप्त कर लेने के बाद भी संतुष्ट नहीं होते। अभी क्या होता है ना, इसका एग्जाम्पल देती हूँ मैं आपको। फॉर एग्जाम्पल आप लोग सिक्स्थ में हो, सिक्स्थ में अभी आपका टारगेट क्या है कि मेरे फाइनल एग्जाम में 90% अबव आए, ठीक है। सो 90% अबव आए, सपोज कीजिए कि आपके 90% अबव आ गए, ठीक है। सो आपकी जो नेक्स्ट टारगेट क्या बन जाएगा कि अब मुझे सेवन्थ में से 95 अबव लेने हैं, एट्थ में अब मुझे 95 से 98 तक लेने हैं, ठीक है। तो मतलब कि आपकी जो इच्छाएं हैं वो आगे आगे बढ़ती जा रही हैं।
तो आपकी सॉरी तो आपकी जो इच्छाएँ हैं वो आगे आगे बढ़ती जा रही हैं ना, ठीक है। सो यही कारण है कि जो इंसान की जो इच्छाएँ हैं ये ये किस वजह से हो रही हैं, उनकी दुखों से भर रहे हैं, किससे, इच्छाओं के कारण ही। वस्तुओं को पाने की इच्छा करने लगते हैं। बुद्ध ने इस लिप्सा को तृष्णा कहा है, मतलब कि इस आदत को क्या कहा है, तृष्णा कहा है। बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्म संयम अपनाकर, आत्म संयम का मतलब क्या होता है कि खुद पर, आत्म मतलब खुद पर और संयम मतलब नियंत्रण अपनाकर हम ऐसी लालसा से क्या पा सकते हैं, मुक्ति पा सकते हैं। मतलब कि बेसिकली बुद्ध, बुद्ध महात्मा बुद्ध क्या कह रहे हैं कि हमें हमारी चीज़ों को लालच से नहीं देखना चाहिए कि आज मुझे नाइन्टी परसेंट मिले हैं तो कल मुझे नाइन्टी फाइव चाहिए, नाइन्टी फाइव मिले हैं तो हंड्रेड चाहिए, हंड्रेड मिले हैं तो अब हंड्रेड से कुछ ऊपर नहीं है तो अगर इंसान का बच रहे तो हंड्रेड का टू हंड्रेड टारगेट बना दे, ठीक है। तो वो महात्मा बुद्ध क्या कह रहे हैं कि ये सब हमारी जो हमारे पास दुख हो, अब जैसे नाइन्टी फाइव हमारा टारगेट है, नाइन्टी फोर आ गए तो हमें दुख होगा, हमें ये नहीं होगा कि नाइन्टी फोर एटलीस्ट आ गए हैं, लेकिन उस चीज़ का हमें क्या होगा, कष्ट होगा, दुख होगा, ठीक है। सो बेसिकली इनका कारण क्या है कष्टों और दुखों का, हमारी इच्छाएं। इससे आगे का चैप्टर है हम लोग कल पढ़ेंगे, ठीक है। Have a very good day.